आइए साथियों, भारत ने हाल ही में अपनी जीत का 50वीं सालगिरह मनाई। कौन सी जीत की? एक ऐसी जीत जिसमें भारत ने पाकिस्तान के 93,000 सैनिकों को बंधक बना लिया था। एक ऐसी जीत जो कि हर भारतवासी के लिए अपने आप में किसी गर्व से कम की बात नहीं है। विजय दिवस जिसको हमने कल सेलिब्रेट किया 16 दिसंबर 1971 की याद में, 50 वर्ष पूरे करने की याद में हमने सेलिब्रेट किया। प्रधानमंत्री के द्वारा जो दिल्ली के अंदर जो मशाल भी जलाई गई जवान ज्योति के ऊपर, अमर जवान ज्योति के ऊपर, भारत के अंदर ये क्या मायने रखता है, किस खुशी में हम ये विजय दिवस मनाते हैं, आज इस क्लास के अंदर एक ब्रीफ इंट्रो के अंदर आपको ये सारी बात समझाने का प्रयास करते हैं। साथियों, बांग्लादेश इसी युद्ध के कारण बनकर तैयार हुआ था, यानी कि यह घटना केवल युद्ध के अंदर 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों को गिरफ्तार करने की नहीं, अपितु सरेंडर करने के लिए ही नहीं, अपितु पाकिस्तान के दो टुकड़ों को बनाए जाने की भी है। पाकिस्तान से तोड़ करके बांग्लादेश के निर्माण की भी यह बात है। तो आइए इस पूरी बात को बताएंगे, लेकिन एक सवाल जो यहां पर आपके बनता है और वो ये है कि किसने इंस्ट्रूमेंट, यानी कि जब पूरी तरह से सरेंडर किया था तो पाकिस्तान की तरफ से कौन था? तो जनरल थे नियाज, ए ए के नियाज जो थे, उन्होंने पाकिस्तान की तरफ से हमारे सामने हस्ताक्षर किए थे कि साहब मैं हार गया, ये पकड़िए और अब हम जा रहे हैं, हार चुके हैं साहब। तो आइए पाकिस्तान के साथ में पाकिस्तान के हारने की कहानी और बांग्लादेश के बनने की कहानी, इसके बारे में डिस्कशन होता है। यहां पर आप देख सकते हैं यह अखबार है, the war is over, Pindi accepts India ceasefire offer. यहां पर पूरी तरह से आप देख सकते हैं ये इंस्ट्रूमेंट जो है आपके सामने, ये 1971 की वो संधि है जिसमें कि भारत की जीत और पाकिस्तानी सैनिकों को आप यहां पर शीश झुकाए खड़ा देख रहे हैं। ये पाकिस्तान के वो जनरल हैं ए के नियाज जो कि यहां पर साइन कर रहे हैं और अपने द्वारा ये स्वीकार कर रहे हैं कि हां भैया हम हार गए, और तिरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों ने यहां पर आत्मसमर्पण किया। भारत की तरफ से सैनिकों जो कि इस पूरे युद्ध के अंदर वीरगति को प्राप्त हुए, उनके लिए अमर जवान ज्योति के ऊपर मतलब पुष्प चक्र अर्पित करके सम्मानित किया गया। तो आइए आज हम चर्चा करते हैं इस पूरी कहानी की और समझाने का प्रयास करते हैं क्या है पूरी की पूरी स्टोरी। ये सारी जानकारी आपको यहां से समझ में आएगी। साथियों, ये जो आप मैप हमारे सामने आज देख रहे हैं, असल में ये मैप उस समय का है जब अंग्रेज हमें छोड़कर जा रहे थे। अंग्रेज जब हमें छोड़कर जा रहे थे तो भारत को यूनिफाइड करने के नाम पर कुछ इस प्रकार का नजारा देखने को मिलता था। ये जो आप यहां पर सेफ्रन कलर में देख रहे हैं, ये भारत तब तक बन चुका था। कहने का अर्थ है कि ये वो हिस्सा था जो भारत के रूप में पहचानने को तैयार था।
लगभग पाँच सौ बासठ रियासतें थी, जिन रियासतों को यह ऑफर दिया गया था कि अगर वे चाहें तो अलग देश बन के रह सकते हैं, अगर वे चाहें तो भारत और पाकिस्तान से मिलकर रह सकते हैं। पाकिस्तान ने अपने आप को 14 अगस्त 1947 को अलग तो कर लिया, लेकिन अलग करते समय वो अपने दो हिस्से बनाने में कामयाब खुद से ही था। पहला हिस्सा जो कि मैप में अगर देखा जाए तो पश्चिम की तरफ पड़ता है और एक हिस्सा जो पूरब की तरफ पड़ता है। असल में पूरब की तरफ पड़ा हुआ यह हिस्सा ईस्ट पाकिस्तान कहलाया और पश्चिम की तरफ पड़ा हुआ यह हिस्सा वेस्ट पाकिस्तान कहलाया। ईस्ट और वेस्ट की इस पूरी की पूरी लड़ाई में असल में भारत की बहुत सारी रियासतें उलझी हुई थी, जिनमें से कुछ रियासतें जैसे कि हैदराबाद, जैसे कि जूनागढ़, इन्हें ख्याल था कि यह भी जिस प्रकार से यहां पर बांग्लादेश ने या ईस्ट पाकिस्तान बन चुका है यहां पर, ऐसे ही भारत के बीचों बीच पाकिस्तान का एक हिस्सा और बन जाएगा जो कि हैदराबाद कहलाएगा। लेकिन जो अपने पटेल साहब थे और मेनन साहब थे, उनकी सूझबूझ से भारत ने 1948 में हैदराबाद को अपने साथ मिला लिया और जूनागढ़ को अपने साथ मिला लिया। शुरुआती तौर पर धर्म के आधार पर बना हुआ वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान आने वाले कुछ ही सालों के अंदर अपने एक दूसरे से मतभेदों के कारण आमने सामना करने लगा। कैसे, आइए मैं बताता हूं। असल में साथियों, जो पाकिस्तान पश्चिम की तरफ था, यह पाकिस्तान एक प्रकार से अफगानी मूल के लोगों के द्वारा, टर्की मूल के लोगों के द्वारा, ईरानी पश्तून मूल के लोगों के द्वारा डोमिनेटेड था। यह अपने आप को उच्च कोटि का मुसलमान समझा करते थे। उच्च कोटि का मुसलमान से मतलब यह समझते थे ये रियल ब्रीड पाकिस्तान है और ये जो लोग यहां पर रह गए हैं ये बंगाली मुस्लिम हैं, यानी कि ये कन्वर्टेड मुस्लिम है, रियल मुस्लिम नहीं है। ऐसा इनके अंदर मत विचार हुआ करता था। बंगाल के अंदर ये जो पूर्वी बंगाल था, असल में जिसे आपने अभी ईस्ट, ईस्ट पाकिस्तान के नाम से सुना, यहां के मुस्लिमों को अंडर एस्टिमेट किया जाता था। थे ये भी मुस्लिम, धर्म के आधार पर ये भी पाकिस्तान बनाए थे, ये भी पाकिस्तान बनाए, दो हिस्से दोनों पाकिस्तान थे, लेकिन इन्हें दोयम दर्जे का मुस्लिम समझा जाता था। जैसे आज भी पाकिस्तान के अंदर जो भारत के मुस्लिम हैं उनको अंडर एस्टिमेट किया जाता है कि आप लोग वो मुसलमान नहीं है जो हम लोग हैं। ऐसी स्थिति में ये वाले जो मुस्लिम हैं, ये इन मुस्लिमों के साथ में व्यवहार भी इसी प्रकार का रखते थे कि तुम लोग जो है सत्ता करने लायक नहीं हो, तुम्हारे ऊपर शासन किया जा सकता है, भले ही तुम पाकिस्तान में आ गए हो, लेकिन शासन तो असली मूल का पाकिस्तान ही करेगा। साथियों, उस समय पर पाकिस्तान इन दोनों को मिलाकर के जो संसद बनाया हुआ था, उस संसद के अंदर 313 सीट हुआ करती थी।
पाकिस्तान बना उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद चलना शुरू हुआ। दोनों ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान मिलाकर के 313 सीट रखा करते थे। 313 सीट का मतलब यह हुआ दोनों की मिलाकर के संसद के अंदर 313 सीट थी। यहां पर जो बंगाली मुस्लिम था इसको बहुत बुरा लगता था कि यार हमारा शासन में कोई रोल ही नहीं है। कारण ये लोग एक छत्र अपना चुनाव जीतते थे और चुनाव जीत करके पूरी तरह से इस चुनाव के अंदर यहां से जीत लेते थे, यहां से जीत लेते थे और सरकार में हमेशा प्रतिनिधित्व इन्हीं का रहा करता था। 1947 से लेकर 1970 तक, यानी कि लगभग 23 साल तक पाकिस्तान के शासन में पश्चिमी पाकिस्तान का ही डोमिनेंस रहा। इतना रहा कि पाकिस्तान की सेना के जितने भी ऊंचे पद थे या पाकिस्तानी सेना अधिकतम जो थी वो इसी तरफ से बनी हुई थी। यहां की संसद, यहां के ब्यूरोक्रेट्स, यहां के राज्यपाल सब इसी तरफ से बनते थे। उन्हें शासन करने के लिए इस पर भेजा जाता था। यह घटना जो है वो बंगाली मुस्लिमों को पसंद नहीं आ रही थी। तो फिर क्या हुआ, इन बंगाली मुस्लिमों ने अपने आप को शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में, जो कि आज शेख हसीना जो है इनके पिताजी हुआ करते थे मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान, उनके नेतृत्व में यूनिफाइड करना शुरू किया। पूर्वी पाकिस्तान के लोगों ने पश्चिमी पाकिस्तान से अपने जो ग्रीवांसेस थे वो पब्लिकली कहना शुरू किए कि ये हमें समझते ही नहीं है, अब आवश्यकता है कि इस संसद में हम चुनाव जीत कर जाएं। संसद में चुनाव जीतने के लिए 331 सीटों में से जिसके पास मेजॉरिटी आएगी वही सरकार बनाएगा। साथियों, चुनाव हुए 1970 में हुए चुनाव के अंदर 3 दिसंबर को सात मतलब 1970 में हुए चुनाव के अंदर ये जो पूर्वी पाकिस्तान है ये कुल एक सौ सड़सठ सीट जीतने में कामयाब हो गया। इस एरिया में 169 सीटें थी और 169 सीटों में से ये एक सौ सड़सठ सीट जीतने में कामयाब हो गया। अब इधर की तरफ देखिए, ये कुल कितनी सीटों की मेजोरिटी हो गई, 16 दूना बत्तीस, सात दूनी चौदह। यही तो आपको बहुमत का आंकड़ा चाहिए था। अगर आपको सरकार बनानी है 313 में से आपकी सरकार अगर बननी है तो ऐसी स्थिति में एक सौ सड़सठ सीट, 16 दूनी बत्तीस, सात दूनी चौदह, तीन सौ चौदह, ठीक है, एक सौ सड़सठ सीट जिसके पास होंगी वो सरकार बना लेगा। शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में आवामी लीग नाम से जो पार्टी थी उस पार्टी ने चुनाव लड़ा और चुनाव लड़कर एक सौ सड़सठ सीट जीत गए। यानी कि यह तय हो गया कि पाकिस्तान में जो अब शासन है वो पूर्वी पाकिस्तान के लोगों के द्वारा चलाया जाएगा। संसद में बहुमत किसका आ जाएगा, पूर्वी पाकिस्तान का आ जाएगा। क्लियर हो गया, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, एक ही देश की लड़ाई चल रही है पूरी तरह से। लेकिन जनाब दिक्कत कुछ और हो गई, और वो क्या था, पश्चिमी पाकिस्तान को पूर्वी पाकिस्तान का यह चुनाव जीतना पसंद नहीं आया और पश्चिमी पाकिस्तानियों ने पूर्वी पाकिस्तानियों को प्रताड़ित करने के लिए अपनी सेना भेज दी। तो आप पूछेंगे, सेना तो दोनों देशों की कॉमन थी, यही तो बात है, लेकिन दोनों देशों की मतलब देश तो एक ही है, हिस्से की कॉमन थी, लेकिन यहाँ से सेना को भेजा गया इस तरफ़ कि जाओ और इन्हें तोड़ो। तोड़ो से मतलब इनको मारो, पीटो और शेख मुजीबुर रहमान को गिरफ़्तार कर लो। शेख मुजीबुर रहमान को 1971 के शुरुआती महीनों में ही गिरफ़्तार कर लिया गया। शेख मुजीबुर रहमान की गिरफ्तारी का भारत ने पूरे विश्व में विरोध किया, लेकिन उस समय रिचर्ड निक्सन अमेरिका के राष्ट्रपति हुआ करते थे। उन्हें भारत का यह विरोध पसंद नहीं आया और भारत को कहा कि आप चुप रहिए, यह एक देश का आंतरिक मसला है। भारत ने कहा चुप तो हम रह सकते हैं, लेकिन पाकिस्तानियों में आपस में हुई इस लड़ाई में पूर्वी पाकिस्तान के बंगाली भाई पाकिस्तान से भाग करके भारत चले आ रहे हैं। लगभग एक करोड़ बंगाली मुस्लिम भारत में घुस रहा है, क्योंकि ये लोग यहाँ से यहाँ तक इन्हें मारने चले आ रहे हैं। भारत ने कहा कि अगर ऐसा ही रहा तो हम खुद भी अभी बने हुए देश हैं, हम कैसे इतने सारे प्रवासी लोगों की समस्या को झेल पाएँगे। भारत ने संपूर्ण विश्व की यात्रा, इंदिरा गांधी जी ने संपूर्ण विश्व के बड़े नेताओं को बुलाकर कहा, सबके पास जा जा के कहा कि संभाल लो, यह घटना बहुत बिगड़ रही है। इधर रिचर्ड निक्सन बोलते हैं कोई बात नहीं, दो साल तक सेना शासन कर लेगी। अमेरिका बहुत बुरा आदमी रहा है, मतलब ये सम्मानजनक आदमी नहीं रहा है और आज भी नहीं है। अमेरिका ने फिर कहा कि कोई बात नहीं, दो साल तक यहाँ पर जो है पाकिस्तान के अंदर, पूरी पाकिस्तान के अंदर सेना का शासन रह लेगा, क्या फर्क पड़ जाएगा। अरे बोले सेना का शासन रह लेगा, सारे इन्फिल्ट्रेटर हमारे आ जाएँगे, हम पहले से ही परेशान हैं, हम धर्म के आधार पर देश बनाए थे, अब ये फिर हमारे अंदर आ जाएँगे, क्या दोबारा तोड़वाएँगे क्या हमारा, ये सही नहीं बैठेगा। साहब ये बात मानी नहीं किसी ने। अब भारत के राजनेताओं ने बंगाली जो लोग भाग भाग के यहाँ आ रहे थे उनको मोटिवेट करना शुरू किया। बीएसएफ ने लोगों को मोटिवेट करना शुरू किया अंदर ही पूर्वी बंगाल के लोगों को कि भैया ऐसे काम नहीं चलेगा, एक काम करो, तुम लोग भी अब हथियार लो और लड़ना शुरू करो। और हथियारों को देकर के वो जो पूर्वी बंगाल के लोगों को मोटिवेट किया गया, उन लोगों को मुक्ति वाहिनी नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? मुक्ति वाहिनी। तो मुक्ति वाहिनी और कुछ नहीं, उस समय के बांग्लादेश की सेना थी, यूँ समझिए, मतलब पूर्वी बंगाल के अंदर, क्योंकि सेना तो असल में किसके पास थी? पश्चिमी पाकिस्तानियों के पास। तो उस समय की जो सेना थी उसे मुक्ति वाहिनी नाम दिया गया। इतनी बात समझ में आ गई। अब ये जो मुक्ति वाहिनी है, यहाँ पर अब पाकिस्तान की सेना से लड़ाई कर रही थी। अब मुक्ति वाहिनी के पास हथियार कहाँ से आए? अब भारत ऑफिशियली तो युद्ध में शामिल हो नहीं कर सकता था। ऐसी स्थिति में भारत ने मुक्ति वाहिनी को हथियार पकड़ाए कि भैया अपना डिफेंस खुद करो, रादर देन हमारे यहाँ चले आने के, आप अपना डिफेंस खुद करिए और अपनी सुरक्षा खुद करने में कामयाब हो जाइए। कोई बात नहीं साहब, मुक्ति वाहिनी की एंट्री यहाँ पर होती है और भारत ने उसे पूरी तरह से ट्रेन करके युद्ध करने भेज दिया।
अब पाकिस्तान ने कहा कि बेटा ये जगह को तो हम अभी तक कंट्रोल कर लेते, लेकिन भारत ने जो मुक्ति वाहिनी को ट्रेनिंग दी है इसका सबक भारत को सिखाया जाएगा। और पाकिस्तान के अंदर उस समय के राष्ट्र जो सेना के अध्यक्ष थे उन्होंने आदेशित किया पूरे देश को कि युद्ध के लिए तैयार हो जाओ, हम आक्रमण करने जा रहे हैं। समय आ चुका था दिसंबर का, और साथियों 3 दिसंबर को पाकिस्तान ने भारत पर लड़ाई कर दी, यानी पाकिस्तान ने भारत पर चढ़ाई कर दी। जी यूँ समझिए, पाकिस्तान ने अपने एयरफोर्स के विमान भेजे अमृतसर, अमृतसर के साथ साथ आगरा, साथियों बम गिराए गए और वो बम गिरे, अमृतसर का हेलीपैड हमारा खराब कर दिया गया, हमारा आगरा का हेलीपैड खराब कर दिया गया और यहां तक पाकिस्तानी सेना ने अटैक कर दिया। अब क्या था, भारत को एंट्री करनी थी ऑफिशियली। हम तो चाहते ही ये थे, हम हमेशा से नो फर्स्ट वॉर की नीति अपनाते आए हैं कि पहले किसी को छेड़ेंगे नहीं और अगर फिर मौका पड़ गया तो छोड़ेंगे नहीं, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में पाकिस्तान ने इंडिया को प्रवोक करने का काम 3 दिसंबर को किया। आप केवल इस बात से जान सकते हैं कि 3 दिसंबर को पाकिस्तान ने युद्ध शुरू किया और 16 दिसंबर को भारत ने युद्ध समाप्त कर दिया। इतने कम समय में किया गया यह युद्ध विश्व कीर्तिमान है कि यानी 3 दिसंबर से 16 दिसंबर में ऑफिशियली यह युद्ध की शुरुआत है और 16 दिसंबर को तो भारत ने विजय दिवस मना लिया। तिरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों को सरेंडर करवा दिया, सिर झुकवा के खड़ा करवा दिया, इंस्ट्रूमेंट पर हस्ताक्षर करवा लिए कि करवाइए कि हो गया तुम्हारा सारा काम। भारत ने चढ़ाई कर दी साहब, और चढ़ाई कर दी और यहां पर भारतीय सेना जैसे ही गई पूरी रसद आपूर्ति वगैरह इनकी रुक गई और इस स्थिति में पाकिस्तान को जाना पड़ा। और पाकिस्तान का जाना, उधर की तरफ से अमेरिका यहां पर इसको सपोर्ट करने के लिए सबमरीन भेजने के लिए तैयार था, उधर की तरफ से रशिया भारत के साथ आके खड़ा हो गया कि अब देखते हैं क्या होगा। और साथियों बिल्कुल उसी प्रकार से भारत ने इसे एक आजाद मुल्क बना दिया। तो ये दास्ता जो है असल में 16 दिसंबर 1971, ये भारत की एक बहुत ही बड़े गर्व के दिन की बात है जो हम लोगों ने सेलिब्रेट किया। यह वो ये वो जनरल ए, ए, ए नियाजी हैं जिन्होंने यहां पर हस्ताक्षर किए हैं, आप ये देख सकते हैं, सरेंडर इन्होंने किया है। और लेफ्टिनेंट जनरल ए ए नियाजी हैं जिन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर पर हस्ताक्षर किए, जिन्हें आप यहां देख सकते हैं। तो उम्मीद है सभी साथियों को यह बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आप सभी को विजय दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। भारतवासियों ने बहुत अच्छे से इसे सेलिब्रेट भी किया है और हम इसके बारे में चर्चा भी कर रहे हैं। और रिसेंटली साथियों इसके ऊपर एक चंद्रशेखर दास गुप्ता नाम से वो व्यक्ति हैं जो कि पहले वो बनाकर भेजे गए थे, आ, क्या कहते हैं ना उसको, अब इंडिया की तरफ से अपने आ, क्या कहते हैं ना उसको एम्बेसडर बना करके इंडिया ने सबसे पहले बांग्लादेश को एज ए नेशन मान्यता दी। और साथियों यहां पर भारत की तरफ से चंद्रशेखर दास गुप्ता को रिप्रेजेंटेटिव यानी चंद्रशेखर को एम्बेसडर बना करके बांग्लादेश भेजा गया। तो उन्होंने रिसेंटली एक किताब लिखी है, India and the Bangladesh liberation war. अगर आप चाहते हैं तो इस किताब को पढ़ सकते हैं। यह रिसेंटली किताब रिलीज हुई है। इंडियन एक्सप्रेस ने इस किताब से ही कुछ बातें निकाल के यहां रखी हैं। ये सारी जानकारी जो भी यहां पर लिखी है महत्वपूर्ण, ये मेरे टेलीग्राम अंकित अवस्थी सर पर आप लोगों को मिल जाएंगी, ठीक है ना। तो ये सारी जानकारी अगर आप पढ़ना चाहें तो किताब भी पढ़ सकते हैं, जानकारी भी पढ़ सकते हैं। उम्मीद है आपको ये बात पसंद आई हो। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। और हां साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि अनअकैडमी के द्वारा प्राइस हाइक 16 तारीख को किया जाना था, लेकिन उसे बच्चों की डिमांड पर बढ़ाकर 23 तारीख तक कर दिया गया। यदि आप चाहते हैं अभी भी सब्सक्रिप्शन लेना तो सब्सक्रिप्शन की जो दिवस है वो 23 तारीख तक कर दिया गया। 23 तारीख को अब तीन हजार रुपए जो है वो यूपीएससी सब्सक्रिप्शन की कीमत बढ़ेगी, जिसमें कि यूपीएससी प्री, मेंस और ऑप्शनल तीनों कवर किए जा रहे हैं। इस संडे को आप लोगों का कॉम्बैट होगा और इस कॉम्बैट में आप पार्टिसिपेट करें। और हां, एक खास बात मैं आपको बता दूं कि संडे को आपका टेस्ट भी होगा, मेरा मेरा वाला भी है ना, तो 10 से 11 मेरा टेस्ट दें और उसके बाद आप कॉम्बैट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अनअकैडमी पर इस फ्री टेस्ट को भी ज्वाइन कर सकते हैं आप, और इस फ्री टेस्ट के अंदर आपको शत प्रतिशत scholarship, iPad, HP laptop, Kindle, first award, ये सब मिलते हैं। अनअकैडमी के साथ पढ़ने का आपको एक और फायदा है और वो ये है कि हमारे द्वारा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शंस भी दिए जाते हैं, जिसमें आपको मेंटरशिप, स्टडी प्लानर वगैरह मिलते हैं। और साथ में यदि आपके पास किसी भी प्रकार के फाइनेंस का इशू है तो आपको लोन फैसिलिटी भी अनअकैडमी पर जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट के साथ दी जाती है। मेरा रेफरल कोड अंकित टेन यूज करके आप हमारी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं।